मेरे चैनल पर आप सबी लोगों का बहुत स्वागत है वो कहते हैं ना कि जो हाथी की दात होते हैं वो खाने के ओर होते हैं और दिखाने के ओर होते हैं तो आम आदनी पार्टी में जो कुछ दिखाने की चीजे हैं वो अलग है जो वो करते हैं वो अलग है कमाल की बात है आप पार्टी के अंदभक्त जो इतना कुछ होते होगे भी पार्टी की भक्ती में लीन है उन्होंने केजरीवाल को भी फेल कर दिया है यानि कि केजरीवाल के बारे में आप जान ही रहे हैं कि आजकल किस तर क्लास लग रही है वो सब चीजें खतम नहीं हुई है कि देखे एक और मामला सामने आया है आज मैं आम आदमी पार्टी के लिए ऐसा क्यों कह रही हूं ये भी आप समझ जाएंगे क्योंकि एक आदमी एक आम आदमी आम आदमी पार्टी का विधायक जिसने कैमरे पे ओन कैमर आदमी पार्टी के लिए वो केवल एक रुपय तंखा पे काम करेगा बाकी उसे और कुछ नहीं चाहिए लेकिन अचानक से फिर एक दिन ये पता चलता है कि उसने तो अपने कहें पर पानी फेर दिया है जूट बोला जब सब चीजे सामने आई तब पता चला कि ऐसा कुछ भी नहीं था और अपनी बातों में ही वो फस चुके हैं पंजाब के नाभा से आम आदमी पार्टी के विधायक गुर्देव सिंग मान अपने ही दावे में इस समय घिर गए हैं गुर्देव सिंग मान ने ये दावा किया था कि वो अपनी पार्टी से सरकार से किसी भी परकार की कोई सुविधा नहीं लेंगे अपना 25,000 रुपया जो उनको वेतन मिलने वाला है वो भी वो नहीं लेंगे उन्होंने ओन कैमरा ये कहा था कि वो एक रुपया थनखा आपे काम करेंगे लेकिन सब कुछ इसके उलट कर दिया आर्टी आई एक्टिविस्ट मानिक गोईल ने जब आर्टी आई डाली तो उसमें ये पता चला कि हर महीने के हिसाब से 13 महीने में वेतन, भत्ते और जितनी भी सरकारी सुवधाएं हैं उसमें वो लाखों रुपय ले चुके हैं आप देखिए मैं आपको दिखाना चाहती हूँ उनका हिसाब किताब पहले तो आप मांस आपको ही देख लीजे कि ये क्या चीज है देखिए ये साइकिल पे चल रहे हैं और इनका ये कहना है कि उन्हें ये शौक है कि वो साइकिल पे ही चलेंगे और ये इनके हिसाब किताब की एक लिस्ट है जो RTI Activist ने निकाली है RTI Activist के मताबिक और फिर आप ये जो लिस्ट देख रहे हैं इसके मताबिक विधायक देवमान हर महीने 25,000 रुपे वेतन समेथ CA, CSPA, Office के जो खर्चे होते हैं वो जिसमें Water, electricity, telephone bill, allowances समेथ कुल 84,000 रुपे ले रहे हैं और 13 महीने में 84,000 के हिसाब से देवमान साब करीब 10,000,000 और 92,000 रुपे ले चुके हैं अब अगर उन्हें ये सब लेना ही था तो उनसे किस ने कहा था कि वो जूट बोले या कि मतलब वो ऐसी बात करें उन्हें जरूरत ही नहीं थी ऐसा अगर वो ना भी कहते तो उनकी विधायकी कहीं जाने वाली थोड़े न थी विधायक देवमान ने on camera ये कहा था कि आप सरकार के दौरान कारेकाल के दौरान वो केवल एक उर्पयतन खा पर अपनी सेवाएं देंगे ये उन्होंने दावा किया था और ये मैं आपको बता दूँ कि इस समय उनका जो on record, on camera उन्होंने कहा था ये सब इस समय trend हो रहा है social media पे और जब उनसे ये पूछा गया था कि आप अपना खर्चा कैसे चलाएंगे क्योंकि ये उन्होंने कह तो दिया लेकिन जब उन्होंसे ये पूछा गया कि आप बिना salary के अपना घर कैसे चलाएंगे घर चलाने के लिए पैसा चाहिए होता है तो उन्होंने ये कहा कि उनकी पत्नी Canadian PR है इतना बंदोवस्त है कि वो अपना खर्चा निकाल लेंगे और मानसाग ने दावा भी किया था कि उनके पास कनाड़ा की PR है उनकी पत्नी भी कनाडियन है ऐसे में उनको खर्चे की कोई दिक्कत नहीं होगी और उन्होंने ये भी कहा था on camera कि वो पहले भी बिना मेतन के काम करते रहें तो आगे भी करते रहेंगे अकसर cycle पे ही वो अपने हलके में घूमते हैं और cycling करना उनका शौक है उनका ये भी कहना है उनका कहना क्या है obviously ये पता ही है कि गाड़ी पे अगर जाएंगे तो आप pollution फेलाएंगे तो वो ये कहते हैं कि बातावरन अच्छा रहता है सरकार द्वारा मुझे गाड़ी दी गई है लेकिन मैं गाड़ी में नहीं चलता और इन विधायक साहब ने ये भी कहा था कि दफ्तरों में चेकिंग की गई उनका स्टाफ काफी हद तक पूरा पाया गया और कुछ कमिया है जिसे स्टाफ को पूरा करने के लिए कहा गया है लेकिन अब मैं आपको बता दूँ कि इनको लेकर के सोशल मीडिया पे एक लड़ाई सी चल पड़ी है जैसा कि मानिक गोयल ने ट्वीट किया है कि ये बड़ा फरजी है और इन्हों आज के समय में टेलीफोन अलांसे 15,000 रुपे प्रती महीना जनता के टेक्स पर सुभधाओं का मज़ा लिया जा रहा है जितना इन्हें टेलीफोन अलांस मिलता है यार उतने में तो किसी गरीब का घर चल जाता है बड़े अराम से और इन्होंने लूट इन्हें ना कोई बोलने वाला है आम जनता की कौन सुनेगा और तमाम सारे ट्वीट इस समय चल रहे हैं इनको एक तरह से हैस्टेक किया हुआ है और लोग इन्हें ये कह रहे है कि जिन्होंने ये कहा था कि वो साइकल पे ही आया जाया करेंगे सिरफ एक रुप्यातन खा लेंगे आटियाई खुलासे में ये पता चला है कि उन्होंने साल में 10 लाक सेलरी और 3 लाक डीजल अलाउंस लिया है और इन्होंने केजरिवाल को भी पीछे छोड़ दिया है ये नाभा से विधायक का हाल है ये ऐसा अपने ट्वीटर हैंडल से विवेक शर्मा ने पोस्ट किया है अच्छा वैसे इन्हें जूट बोलने की जरूरत क्या थी इनसे किसने कहा था किसी ने पूछा था कि आप अपने जो आप क्या वेतन है आप लेंगे या नहीं लेंगे लेकिन इन्हें उस समय अपने वोट के लिए बड़ी-बड़ी डिंगे माननी थी बड़े-बड़े वादे करने थे तो उसी जोग मेनों ने ये कहा कि मैं एक उर्पया लूँगा और मेरा काम इसी में चल जाएगा लेकिन अब देखिए अब असलियस सामने आई है और सच मानिये तो इन्होंने केजरिवाल को भी जूट में पीछे छोड़ दिया है केजरिवाल इस समय आपका ये आपकारी नीती में फसे हुए है कई सारी एजंसिस उनके पीछे पड़ी हुई है और अब एक और उनके पीछे उनके ये आरुख लगाया जा रहा है कि उन्होंने आउट अफ दबे आ करके मौरे साब का ट्रांसफर किया है जैसे ही सुप्रीम कोड ने उन्हें एक हरिजंडी दी कि आप ही बॉस है तो उन्होंने उस बॉस की परिभाशा को समझे बिना ट्रांसफर पोस्टिंग शुरू कर दिये उन्होंने एकाद ट्रांसफर पोस्टिंग नहीं किया है उन्होंने करीब-करीब 99 पोस्टिंग किया है 99 तबादले किये है तो अब इस पे बात तो हो नहीं थी आए दिन उनको भी बहुत अच्छा लगता है कि वो चर्चाओं में रहे भले ही वो उनके बुरे कामों के लिए चर्चा हो लेकिन उन्हें अच्छा लगता है कि उनकी चर्चा होती रहे फिलाल दोस्तो आज के लिए इतना ही ये वीडियो आप देख रहे हैं वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया और अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो आप इसे लाइक कीजिए पहली बार अगर मेरे चैनल पे आए हैं तो मेरे चैनल को आप अंटेंट हो आप तक सबसे पहले पहुंचे तो खुछ रहिए स्वस्त रहिए अपना और अपनों का ख्याल लखिए जैहिन जैभरत